बिंध्य परवत पर बिराजमान आधि सक्ति माता बिंधिवासनी की महिमा अपरम पार है इनके गुडों का बखान देवताओन में भी किया है मा बिंधिवासनी के धाम में दर्सन पुजन करने से भक्तों की सारी मनो कामनाये पूरी होती है बिंध्य परवत की विशाज सिंखला को बिंध्या चल में ही पतित पावनी गंगा सपर्ष करती है ऐसा माना जाता है इसी स्थान पर आधिसक्त माता बिंध्य वासनी अपने पूरे सरीर के साथ बिराजमान रहती है नवरात्र पर यहां पर इतनी जादे भीड होती है कि तीन किलोमेटर का एरिया तीर्थिस्थल गोशित कर दिया जाता है यहां माता अपने तीनों रूप महालक्षमी, महाकाली वह महासरस्वति के रूपों में त्रिकोड के रूप में बिराजमान है अगर कोई भी भक्त यहां माता बिंधिवासनी का दर्सन करने आता है तो उसे त्रिकोड की यात्रा जरूर करनी चाहिए और जो भी भक्त यहां प्याता है वो सबसे पहले मा बिंधिवासनी का दर्सन करता है फिर अश्ट भूजा फिर काली खो और इन तीनों मंदिरों के दर्शन को त्रिकोड माना जाता है त्रिकोड पत पर पहली देवी है मा बिंदिवासनी जिने महालक्षमी भी कहा जाता है त्रिकोड पत पर दूसरी देवी है मा काली जो की काली खो में विराजमान है इने महा काली भी कहा जाता है माता अस्ट भुजा इस त्रिकोड पत पर तीसरी देवी हैं जो महा सरस्वती की रूप मानी जाती हैं और ये मंदिर भी बिंद परवत पही इस्तित है तो अगर आप त्रिकोड की आत्रा करते हैं तो इन तीनों मंदिरों का दर्शन कर पाएंगे मानेता है कि मा अस्ट भुजा भगवान सिरकेष्ण की बहन है जन्म के बाद जब क्रूर कंस ने इन्हें उठा कर पत्थर पर पठकने की कोशिस की तो वह कंस के हाथों से छूट कर आसमान के माध्यम से बिंद्याचल परवत की गुफा में विराजमान हो गई थी अगर आप बस से बिंद्याचल आना चाहते हैं तो आप लखनव से कानपूर से इलहाबास से और वारारसी से बस के द्वार आ सकते हैं यहां से ट्रेन की भी सुविधा उपलब्द है और अगर आप प्लेन से आना चाहते हैं तो बनारस में बाबतपूर हवाई अड़े परिस्तित है और वही बनारस से भी लगबग 80 किलुमेटर की दूरी परिस्तित है तो चाहें तो आप बनारस से और एलाबा से आ सकते हैं अगर हम बिंध्याचल या त्रिकोड मंदिरों के खुलने की बात करें तो यह भोर में 4 बजे खुल जाते हैं और लगबग 10.30 बजे य मंदिर के खुलने की बात करें तो मंदिर तो चार बजे खुल जाते हैं यह दोनों मंदिर लेकिन लगबग 8 बजे यह मंदिर बंद हो जाते हैं क्योंकि यह जंगल के रास्तों में परता है घनी पहाडियों की बीच में है इसलिए इस मंदिर को यानिकि एस्टबुजा और काली खो के मंदिरों को थोड़ा पहले बंद कर दिया जाता है जिस प्रकार कासी विश्वनात कोरिडोर संपन्न हुआ है वारार्षी में और अयोध्या कोरिडोर और अयोध्या मंदिर संपन्न हो रहा है अयोध्या में उसी प्रकार माबिन्धिवासनी का भी कोरिडोर बनना शुरू हो गया है और जल्द ही संपन्न होने वाला है और आप ये व्यू देख सकते हैं इसमें मंदिर का नक्सा दिखाया गया है और इसी नक्से पे मा बिन्धिवासनी का मंदिर संपन्न होगा ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बता है अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में और हाँ इस वीडियो कोन लोगों तक जरूर सेयर करें जो मा बिन्धिवासनी का या त्रिकोड यात्रा करना चाहते हैं तो एक बार फ्रेम्स बोलिये जैमातादी